नमस्कार मित्रों, आप सभी का स्वागत है हमारे आज के सेशन में। आज हम बात करेंगे rice और wheat की herbicide tolerant varieties के बारे में। इनको IARI ने डेवलप किया है along with Savanna Seeds and Mahyco. Transplanted rice की बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि rice की कल्टीवेशन में बहुत ज़्यादा पानी की आवश्यकता होती है और ये सबमर्ज कंडीशंस इसलिए क्रिएट की जाती हैं ताकि वीड्स को कंट्रोल किया जा सके। करीब two lakh litres of water per acre use हो जाता है हमारे ट्रांसप्लांटेड rice में, क्योंकि इतना ज़्यादा पानी का इस्तेमाल होता है तो वाटर टेबल डिप्लीट होती जा रही है। तो एक तरह से ये काफ़ी स्ट्रेस क्रिएट करता है एनवायरनमेंट के ऊपर। नेक्स्ट जो हमारा लेबर है वो भी बहुत ज़्यादा चाहिए होता है, क्योंकि लेबर की स्कैसिटी है तो इस वजह से हमारी जो लेबर की कॉस्ट है वो इंक्रीज हो जाती है। कुछ four thousand to five thousand rupees per acre पड़ जाता है हमारा लेबर कॉस्ट। उसी के साथ साथ जो rice है बहुत ज़्यादा पानी में है, सारा सबमर्ज्ड है, ऑक्सीजन की कमी हो जाती है, एनएरोबिक कंडीशंस क्रिएट होती हैं, जिसकी वजह से बैक्टीरिया काफ़ी ग्रो करते हैं और मीथेन प्रोडक्शन बहुत ज़्यादा होता है। और मीथेन हम जानते हैं कि एक powerful potential green house gas है। सो, एक तरह से rice का कल्टीवेशन जो है काफ़ी ज़्यादा स्ट्रेस क्रिएट करता है हमारे एनवायरनमेंट पे। इसी के लिए जो हमारे फार्मर्स हैं आजकल ग्रो करते हैं direct seeded rice, पर उसमें भी एक प्रॉब्लम हो जाती है, वीड्स बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं direct seeded rice में। rice में मिलने वाली हमारी जो बहुत कॉमन वीड्स हैं, जंगली चावल, एकाइनोक्लोआ कोलोना, जैसे कि हम देख सकते हैं, ये बहुत ज़्यादा मिलती है। दूसरी हमारी बहुत ज़्यादा rice में पाई जाती है weed, that is Cyperus rotundus, या जिसे मोथा भी बोलते हैं। देन हमारी पत्थर चट्टा, ये टाइप की जो वीड्स हैं ये क्रॉप्स के साथ कम्पीट करते हैं और ओवरऑल हमारा जो क्रॉप का जो प्रोडक्टिविटी है वो कम होती है। वीड्स हमारे को बहुत ज़्यादा परेशान कर देती हैं। तो हमारी जो डायरेक्ट सीडेड वैरायटीज़ हैं rice की, उनको ग्रो करने के लिए हम हर्बिसाइड्स यूज़ कर सकते हैं, जैसे कि पेंडामेथलीन बहुत ही कॉमनली यूज्ड हर्बिसाइड है या पोस्ट इमर्जेंट हर्बिसाइड है, हम उसे भी यूज़ कर सकते हैं। ज़्यादातर हम प्री इमर्जेंट और पोस्ट इमर्जेंट herbicide यूज़ करते हैं, पर होता क्या है कि हमारे जो हर्बिसाइड्स हैं ये सारी वीड्स के लिए इफेक्टिव नहीं होते। अगर हम बात करें wheat के बारे में, तो wheat के कल्टिवेशन में हमारी काफ़ी सारी प्रॉब्लम्स ये हैं कि उसमें भी वीड की बहुत प्रॉब्लम है। तो होता क्या है, wheat कल्टिवेशन में सबसे पहले तो इंटेंसिव प्लोइंग की जाती है हमारे wheat के फील्ड को प्रिपेयर करने के लिए, ताकि जो भी वीड्स हैं उसको अच्छे से रिमूव किया जा सके। rice के बाद wheat का कल्टीवेशन होता है तो rice का जो भी स्टबल होता है उसको क्या करते हैं फार्मर्स जनरली जला देते हैं। सो स्टबल बर्निंग बहुत ही कॉमन प्रैक्टिस है। हमारी जो wheat क्रॉप है उसको ग्रो करने के लिए प्लोइंग बहुत ज़्यादा होती है, हैरो से या कल्टीवेटर की हेल्प से। उसके बाद फिर से इरिगेशन दिया जाता है और उसके बाद दोबारा प्लोइंग की जाती है, तो प्लाउइंग बहुत ज़्यादा हो जाती है और साथ साथ स्टबल बर्निंग होती है। स्टबल बर्निंग से हमारी सॉइल की जो फर्टिलिटी है वो लूज हो जाती है। और होता क्या है कि हमारे जो एनवायरनमेंट है उस पर फर्क पड़ता है, हमारी सॉइल की फर्टिलिटी क्योंकि डिग्रेड होती है।
बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि ऐसी वेराइटीज़ को डेवलप किया जाए जो इकोलॉजिकल फुटप्रिंट को कम कर सके। तो हमारे एक हर्बिसाइड है इमेज़ेथापिर, उस हर्बिसाइड के टॉलरेंट वेराइटीज़ को डेवलप किया गया है। वो कौन सी वेराइटीज़ हैं जो herbicide tolerant है? बासमती rice की कुछ वेराइटीज़ हैं, कुछ नॉन बासमती की हैं और कुछ wheat की वेराइटीज़ हैं। हमारी जो बासमती की वेराइटीज़ हैं वो है पूसा बासमती 1979 और पूसा बासमती 1985। जो नॉन बासमती वेराइटीज़ हैं that is सवा 134 एंड सवा 127 और जो wheat की वेराइटीज़ हैं that is Gol and Mukut. Exactly ये होता कैसे है मैकेनिज्म? जनरली जो हमारे हर्बिसाइड्स यूज हो रहे थे, जैसे कि हमने देखे थे पहले, वो ज़्यादा वीड्स को कंट्रोल नहीं कर पा रहे थे। वहीं इमेज़ेथापिर जो हर्बिसाइड है वो एक ब्रॉड स्पेक्ट्रम हर्बिसाइड है जो ज़्यादा वीड्स को कंट्रोल करता है। अगर ये हर्बिसाइड rice क्रॉप पे डाला जाए तो ये वीड्स के साथ साथ rice क्रॉप को भी ख़त्म कर देगा। जो हर्बिसाइड है वो एक्ट ऐसे करता है कि जो प्लांट्स होते हैं उनमें एक जीन होती है that is A L S gene. तो वो जो ए एल एस जीन है वो एक एंजाइम के लिए कोड करती है, जो एंजाइम है हमारा एसिटोलैक्टेट सिंथेटेज। अभी जो ए एल एस एंजाइम है इसमें एक बाइंडिंग साइट होती है, तो वो जो बाइंडिंग साइट है वहाँ पे जाके हमारा हर्बिसाइड जनरली बाइंड करता है और वो जब बाइंड हो जाएगा तो फिर उसके बाद वो जिस भी प्लांट के साथ बाइंड हुआ है, क्योंकि जनरली ये जो जीन है हमारी सभी प्लांट्स में होती है ज़्यादातर। तो अब क्या होता है कि जब वो बाइंड हो रहा है प्रोटीन के साथ, हमारा ये हर्बिसाइड बाइंड हो रहा है, तो वो क्या करेगा, अपना एक्शन करेगा और फिर वो सारे प्लांट्स को मार देगा। अब किया क्या है हमने इसमें कि ये जो जीन है इसमें कराया म्यूटेशन। अब इस जीन में जब होता है म्यूटेशन, इसकी जो बाइंडिंग साइट है वो खत्म हो जाती है और अब क्योंकि इस प्लांट में ये बाइंडिंग साइट प्रेजेंट ही नहीं है तो जो हमारा हर्बिसाइड है उसके साथ बाइंड नहीं कर पाएगा और जब हर्बिसाइड बाइंड नहीं करेगा तो हमारा जो वेराइटी डेवलप हुई वो क्या हो जाएगी, herbicide tolerant. सो अगर हम हर्बिसाइड डाल भी रहे हैं तो बाकी जितने भी प्लांट्स हैं उन सब पे तो हर्बिसाइड एक्ट करेगा, पर जो हमारी क्रॉप है जिसकी बाइंडिंग साइट हमने खत्म कर दी उस पे हमारा हर्बिसाइड एक्ट नहीं कर पाएगा, वो वैरायटी टॉलरेंट हो जाएगी और वो वैरायटी अच्छे से डेवलप हो पाएगी। इस तरह से हमारी वीड्स भी मर जाएँगी और हमारा प्लांट भी प्रोटेक्ट हो जाएगा। तो ये है हमारा मैकेनिज्म सारा किस चीज़ का, जीन को म्यूटेट करने का। तो इससे हमें क्या फ़ायदा होगा? Rice की अगर हम बात करें, क्योंकि हमारे को अब वीड्स को कंट्रोल करने के लिए सबमर्ज करने की ज़रूरत नहीं है प्लांट को, तो हमारा transplanting, flooding, puddling, nursery prepare करना, इन सब चीज़ों की जो ज़रूरत है वो ख़त्म हो जाएगी। अब क्योंकि हम पडलिंग ट्रांसप्लांटिंग नहीं करेंगे उसकी वजह से क्या होगा कि हमारा जो पानी है, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट रिसोर्स है, वो थर्टी परसेंट तक सेव हो सकती है और हम rice को वैसे ही ग्रो कर सकते हैं जैसे कि हम wheat को करते हैं, डायरेक्टली सो कर सकते हैं। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारा टाइम है वो बचेगा, उसके साथ साथ हमारी जो कॉस्ट है वो भी बचेगी काफ़ी हद तक। वही चीज़ हमारी Wheat में भी देख सकते हैं हम, क्योंकि हमारे को स्टबल्स को बर्न करने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्टली हम अप्लाई करेंगे अपना जो भी हर्बिसाइड है, तो उससे क्या होता है, टाइम बचता है हमारा, हमारे को बहुत ज़्यादा प्लाउइंग करने की ज़रूरत नहीं है, हम हैप्पी सीडर से काट के और अपने रेसिड्यू को वहीं पे भी छोड़ सकते हैं। इस तरह से हम बोल सकते हैं कि rice और wheat में अगर हमारे को रेजिस्टेंट वैरायटीज़ मिल जाती हैं, herbicide रेजिस्टेंट वैरायटीज़, तो उससे काफ़ी फ़ायदा हो सकता है। तो ये डेवलप की गई हैं एंड आगे रिजल्ट्स देखते हैं इनके कैसे आते हैं। चलिए इसी के साथ धन्यवाद।